नमस्कार, पारा शिक्षक समाचार में आप सभी का स्वागत है। पारा शिक्षकों की मांगों के अनुरूप प्रस्ताव तैयार हो गया है। पारा शिक्षकों के कल्याण कोष के गठन की प्रक्रिया अगले माह अंत तक पूरी हो जाने की संभावना है। शिक्षकों के कल्याण कोष को लेकर मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में बैठक हुई थी, जिसमें शिक्षा विभाग के अफसरों के साथ साथ पारा शिक्षक, बीआरपी, सीआरपी व कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय शिक्षक संघ के प्रतिनिधि भी शामिल हुए थे। पारा शिक्षकों की ओर से कल्याण कोष के कुछ प्रावधान में बदलाव की मांग बैठक में की गई थी। झारखंड शिक्षा परियोजना द्वारा पारा शिक्षकों के द्वारा की गई मांग के अनुरूप बदलाव कर दिया गया है। सरकार द्वारा दी गई राशि के अलावा कल्याण कोष की अंशदान की राशि में बढ़ोतरी करनी होगी और झारखंड शिक्षा परियोजना द्वारा प्रस्ताव तैयार प्रस्ताव पर कल्याण कोष की आम सभा की अगली बैठक में विचार किया जाएगा। बैठक में सहमति मिलने के बाद आगे की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। उल्लेखनीय है कि वर्तमान में कल्याण कोष के लिए सरकार द्वारा एक मुश्त दस करोड़ स्वीकृत किए गए हैं, जबकि कल्याण कोष के सदस्यों को प्रति माह दो सौ रुपये अनुदान देना होगा। कल्याण कोष का क्या प्रावधान है? कार्यकाल के दौरान मृत्यु होने पर आश्रित को पाँच लाख रुपये, असाध्य रोग के लिए एक लाख रुपये, कार्य अवधि के दौरान दुर्घटना में विकलांग होने पर डेढ़ से दो लाख रुपये और बच्चों की शिक्षा के लिए ऋण दो बच्चों में दो दो लाख रुपये। और पारा शिक्षक की मांग है कि दुर्घटना में सामान्य मृत्यु पर कल्याण कोष के सदस्य को पाँच लाख रुपये देने का प्रावधान हो और सेवानिवृत्त होने पर न्यूनतम पाँच लाख दिया जाए। बच्चों के उच्च शिक्षा और बेटी की शादी के लिए न्यूनतम तीन लाख रुपये मिले और गंभीर बीमारी होने पर जितनी लागत।